तो आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे फुलबारी, कारपुस्ति का फुलबारी यह कच्छा चार की हिंदी की पुस्तक है तो इसमें आज हम लोग देखेंगे पारठ शोला बच्चो का पूच्च के इंद रे इसके पहले हम इसमें अपने YouTube चैनल पे पारठ पंद्रा प्रसय वीडियो आपलोड कर चुके हैं, तो आगे हम देखते हैं कि प्रसंख्या 1, प्रशनों के उत्तर लिख Crye, तो इसमें पहला प्रसंद्जा है कि पूशताज केंद्र क्यों होते हैं, लोगों की सहायता के लिए पूशताज केंद्र होते हैं, अब आगे आता है कि निया था नहीं हं यह तो kamu जाता है यह तो इसे बच्चों को बई और नहीं नहीं से घेले कहता है इस अर फोड़ा सब बहुत के डहका रहता है है कहीश मांथ फ़र्स पर गिर जाती है तो टूट जाती है तो इसे बच्चों को बहुत नुकसान हो सकता है तो इसलिए हमें बच्चों को नहीं देना चाहिए तो इसका उतर हमें इस तरह से लिख सकते हैं कि कांच की वस्तुमों के टूटने से उन्हें चोट लग सकती है अब आगे आता है कि मिलान की जी help 9 number दिया गया है सहायता दिया गया है यह 112 112 किसके लिए है पुलिस हेल्प लाइन का नंबर है फिर 102 आबलीक 108 102 या 108 यह एम्बूलेंस हेल्प लाइन के लिए है आगे है 101 101 जो है 5 ब्रिगेड हेल्प लाइन के लिए है 103 नंबर जो है मेडिकल हेल्प लाइन के लिए है और जो एक हज प्रेशन आता है प्रेशन ख्या 3 नीचे दिये के सब्दों के विलोम सब्द लिखें सब्द विलोम लड़की लड़की का विलोम लड़का पिता का विलोम माता स्वतंत्रता का विलोम परतंत्रता गलत का विलोम सही और शवाल का विलोम जवाब आगे को आता है प्रैशन ख्याचार रिक्त अस्थानों की पूर्थी कीजिए पहला दिया गया है कि सडक के नुकर पर लड़की सारी लकडी की छोटी सी थी, निस सडक के नुकर पर लकडी की छोटी सी ये वाक्य हम किताब से देख लेते हैं जो हमारा ये फुलवारी जो वर्क बुक हमारी चलती है तो इसमें हम देख लेते हैं यहाँ पे हमें यही वाक्य को फिल करना था कि सडक की नुकर पर लकड़ी की एक छोटी सी दुकान थी तो यहाँ पे थोड़ा सा लिखने में पूठ किया था कि सडक की नुकर पर लकड़ी की छोटी सी दुकान थी आगे आता है अगला वाक्य दिया है एक दिन एक चंचल लड़की चीची सडक पर घूम रही थी आगे है चांद रात में रोशनी देता है और सूरज दिन में यहींदि केंद्र सर्थ लगाने के लिए बंद्र है अब आगे आता है प्रसंख्या पांच ने में लिखे तो वाक्यों में विशेष्था दर्शानी वाले सब्दे पहशान कर लिखे अब आगे तो यहां पर वाक्य दिया है यहां पर विशेष्ण दिया है तो वाक्य में दिया है कि र नाम और स्यान कैसे भाई थे जुड़ो भाई थे जुडवा सब्द क्या होता हिइव क्या होता है विषेशन कहलाता है तो यहां पे शंग्या की विषेशता बताने वाला सब्द, जुडवा भाई, जुरवा विशेशन, आगे दिया गया है, उनको तेज चिलाना पसंद नहीं था, क्या पसंद नहीं था, तेज, तेज चिलाना हम लिख सकते हैं, इसमें तेज, मिरब चिलाना, कैसे चिलाना, तेज चिलाना पसंद नहीं था, आगे आता है, कुता बहुत चालाग था, कुता कैसा था, म में हम चालाक लिखतेंगे तो यहाँ पर चालाक हमारा विशेशन हो जाएगा अब आगे आता है प्रेशन वो प्रेशन क्या अच्छा रेल्वे लाइन पार करते इसमें हमें कौन-कौन सी साउधानिया रखनी चाहिए तो इसको लिखना है नमबर एक मानूरहित क्रासिंग प नहीं आ रही है ट्रेन की दाएं बाएं साउधानी से इसे हम देख करके ही हमें क्रास करना चाहिए क्योंकि ट्रेन कभी बहुत अचानक तेजी से आ जाती है प्लेटपॉर्म पे उस पे ट्रैक पर और सुनाई नहीं देता उसकी आवाज अब आगे आता है प्रसंख्या दो अगला वाकित दिया गया है दो रेलवी फाटक बंद होने पर रेलवी लाइन पार नहीं करना चाहिए बलकि फाटक खुलने का इंतजार करना चाहिए यानि जब तक फाटक ना खुले तब तक हमें ट्रैक को पार करना नहीं चाहिए आगे है कि जब रेल गाड़ी रेलवी लाइन पर दूर दूर तक दिखाई ना पड़े तभी रेलवे लाइन पार करने चाहिए इसके अलामा भी जो भी साउधाने आपको पता है आप इसमें लिख सकते हैं और बस ये पार्ट आपका यहीं खतम होता है वेडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धान्यवाद